हेलो फ्रेंज, चलिए मैं आपको फिर से कौन नए डिजान का डॉर्मेट बताने वाली हूँ और यहां पर मैंने इसे बनाने के लिए दो कलर ले लिए हैं और मैंने ये नव नमबर शलाई ली हुई है यह रिखे इसी से मैं बहुत ही प्यारा सार बहुत ही सुन्दर आपको डॉर्मेट बताऊंगी जो बनाने में बिल्कुल इजी है जिसको हम साथ में ही लैस बनाएंगे तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं किस तरह से हमने बनाना है तो यहाँ पर यह रिखे बनाने के लिए मैंने अपना 20 फंदा ले लिया है 22 फंदे से मैं आपको यह बताऊंगी 2 फंदा मैं इस कलर से डालूंगी तो आप इसे 32 फंदों में भी बना सकते हैं जैसे कि आपने 30 फंद अपना green color से डाल दिया और 2 फंदे अपने इस color से दूसरे से तो देखे, यहां पर हम 2 फंदा इस तहरे से इस को फंदा हम उसी तरह से डाले हुए है, ऐस तरीके से जिस तरह से हम हमेशा डालते हैं, यह रिखे यहां पर टोटल 22 फंदा हो चुका है इसी से मैं आपको बहुती सुन्दर सा और बहुती प्यारा सा डॉर्मेंट बताऊंगी जो बनाने में बिल्कुल इजी है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए बनाना शुरू करते हैं किस तरह से हमने बनाना आए तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं तो देखिए हम शुरू से ही आपको बता रहे हैं किस तरह से हमने बनाना आए ये रिखिए पहले फंदे को हम इस तरह से बुल लेंगे और ये धागा अपनी तरफ रहेगा और दूसरे फंदे पर हम ये रिखिए जाली डालते हुए यहाँ पर फंदा अपना बढ़ा लेंगे इस तरह से तो यहाँ पर मैंने तीन फंदा अपना बना लिया है इसके बाद ये रेखिए आगे का फंदा अपना गिरीन से बना लेंगे दो तीन तीन चार हो चुके हैं पांच छे शाथ आठ नो दस ये ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा तो देखिए मैंने यहाँ पर अठारा फंदा बुन लिया है दो फंदा लाश्ट का मैंने छोड़ दिया है और यहीं से मैं अपना वापिस हो जाऊंगी और ये रेखिए यहाँ पर जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम बनाएंगे ये रेखिए इस तरह से तो यहाँ पर ये मैंने अठारे फंदा अपना ग्रीन से बनाना है और तीन फंदा अपना आगे का इकी रेखिए पिछे दागा कर लेंगे और इस वाले दागे को हम आगे लियाएंगे तो यहाँ पर ये देखिए एक दो और ये तीन अब फिर से ये देखिए हम पहले फंदे को बुल लेंगे इस तरह से और हमने यहाँ पर बढ़ा हुआ फंदा भी बुल लिया है इस तरह से और यह देखिए इसी फंदे पर हमने धागा अपनी तरफ है और यहाँ पर हम जाली डालते हुए फंदा बढ़ा लेंगे इस तरह से यह देखिए और इस वाली उल को हम आगे लाएंगे और यहाँ पे हम इसी तरह से इनको बनाएंगे और लाश्ट के फिर से दो फंदे छोड़ देंगे तो इसको बनाना बिलकुल एजी है बिगनर्स भी आराम से इसको बना सकते हैं जिने उल्टा सीधा बनाना आता है खाली यही ध्यान रखना है यहाँ पे हम जो सीधा फंदा यहाँ पे हमने फंदा बढ़ाना है और जो भी फंदा बढ़ता हुआ जाएगा उसको हम उल्टा उल्टा बुनते हुए कंप्रेट करेंगे तो देखे यहाँ पे हम दो फंदा फिर से छोड़ दिये और यहीं से अपना टैन कर लेंगे और यह सीधी सलाई को हम इसी तरह से बुन लेते हैं देखे फ्रेंज फिर से हम आपको बता रहे हैं यह रेखे पहले फंदे को बना उतार लेंगे और धागा अपनी तरप करेंगे चाहे आप चाहे तो इसको बुनाई भी कर सकते हैं तो देखे यहां पे हम दो फंदा अपना बढ़ा चुके हैं तो दोनों फंदों को हम बढ़े हुए इनको उल्टा बना लेंगे और यहीं पे हमने धागा अपनी तरफ है और यहीं से हमने इस तरह से अपना जाली डालते हुए फंदे को बढ़ाना है तो देखिए यहां पर हमारी तीन जालियां डाल चुकी है और हमारा तीन फंदा बढ़ चुका है धागा पीछे कर लेंगे और यह वाला धागा हम आगे लाते हुए आगे के फंदे बुन लेंगे और लाश्ट का हम दो फंदा फिर से छोड़ देंगे तो हम इसको इसी तरह से बुनेंगे एक फंदा हमने बढ़ाना है और लाश्ट के दो फंदा बिगर भुना छोड़ देना है तो चलिए हम यहां पर अपना अठारा फंदा छोड़ लेते हैं दो-दो करके मुझे अठारा फंदा दो-दो करके छोड़ लेना है और यहां पर अ ना को दस पंडा बढ़ा लेना है तो देखिए हम देख लेख कि इसको इसी तरह से बनाते हैं कि यह देखिए इसको हम इसी तरह से बनाते हुए जाएंगे घ्रिक हम उल्टी सलाई पे जो फंदा जैसा है सीधी सलाई पे भी जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम इनको बनाते हुए कंप्लीट करेंगे इसको हम बूल लेते हैं अब यहां पे हम इधर से हमने बूल लिया है और इधर से हम सलाई पे उतारेंगे और धागा अपनी तरफ कर लेंगे तो यहां पे यह देखिए दो, तीन, चार और यहां पे हम च wszna अपना बढ़ा रहे हैं यह देखिए इस तरह से दागा पीछे ही रहने देंगे और गिरीन को आगे लाएंगे और लास्ट का दो फंदा छोड़ेंगे तो चलिए यहाँ पे हम 18 फंदा छोड़ेंगे और यहाँ पे एक एक फंदा हम बढ़ा लेते हैं इसके बाद मैं आपको फिट से दिखा देती हूँ तो देखिए फ्रेंस यहाँ पे हम 18 फंदा छोड़ेंगे यह देखिए दो-दो करके हमने छोड़े हुए है अब यहाँ पे यह देखिए 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9, 9 मा फंदा हम यहाँ पे 2 फंदे हम डाले थे तो यह यहाँ पे मैंने 8 फंदे बढ़ा लिये हैं और यह देखिए 9 मा फंदा हम इस तरह से फिर से बढ़ा रहे हैं यह देखिए तो 9 फंदे यहाँ पे बढ़ चुके हैं धागा पीछे हैं और यह रिखी, दो फंदा अपना बना लिया है, तो यहां पर यह रिखी, दो दो करके मैंने 18 फंदे अपना छोड़ दिया है, इस तरह से यह रिखी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, यहीं से आपना टन करेंगे, 18 फंदा छोड़ दिया है, तो देखी, यहां पर आप हम क्या करेंगे, अब यहां पर यह रिखे, हम अपना नोमा फंदा, नो फंदे अपने घटाएंगे, तो देखी, किस तरह से बंद करेंगे, नो फंदों को जो बढ़ाए हैं हम, यह रिखे, एक, दो, 3, 4, 5, 6 फंदे हम घटा चुके हैं, और यह रिखे, 7 मा फंदा हम घटा रहे हैं, 7 और यह रिखे, 8 और यह रिखे, लाष्ट का 9 मा फंदा, तो यहां पर मैं 9 फंदा अपना घटा चुकी हैं, और यह फंदा हम सीधा बना लेंगे, इस तरह से अब ये देखे ये मैंने सीधा बना लिया है और लाश्ट में अब ये सभी फंदे छोड़ चुके हैं यहाँ पर 18 फंदा हम छोड़े थे और 19 और 20 मा फंदा हमारा ये सलाई में है अब हम क्या करेंगे यहाँ पर धागा अपनी तरफ करेंगे और सभी फंदों को हम इस तरह से जो छोड़े हुए सभी को हम बना लेंगे इस देखे तो आप इसे पुरानी चुन्य और साड़ी में भी बना सकती है इससे क्या है कि आपका बहुती 22 फंदों में भी ये काफी बड़ा बनकी कम्प्लीट होगा और बनाना इसको बिलकुल ईजी है और काफी जल्दी बनकी कम्प्लीट भी होता है ये और साथ साथ में हम इसमें लैस भी बना रहे हैं ये रेखिए तो सबी फंदे मैंने 20 फंदा अपना इस तरह से बुन लिया है ये रेखिए तो यहाँ पे ये एक पत्ती हमारी बनकी कम्प्लीट है इस तरह से अब हम क्या करेंगे यहाँ पे अगर आपने कलर कलर में पत्ती बनानी है तो आप धागो को यहाँ पे चैंज कर सकते हैं ये देखिए इस तरह से तो यहाँ पे हमने अपना ओरेंज कलर लगा लिया है और देखिए मैं आपको यह बता रही हूँ जैसी कि हमारा ये लंबा धागा है तो इसको हम क्या करेंगे यहाँ पे यह लिखिए इस तरह से इसको बान देंगे हैं और इसको भी हम इस तरह से ही साथ साथ दे जाते हैं 20 फंदों में हम अपना ओरेंज कलर को लगा रहे हैं और गिरीन कलर अपना हम 2 फंदों में गिरीन लगा देंगे ये रिखे दागे को कट करके भी आप लगा सकती है यहां पर हम अपना 20 फंदा गिरीन लगा लेगे और बनाना सेम तरीके से इसी तरह से है जिस तरह से आपको यह पी शुरूब आज से बताई हूं तो देखे यहां पर हम पहला पतार हैं और धागा अपनी तरफ करें लेंगे और यहां पर धागा अपनी तरफ करते हुए पंदा हम बढ़ा लेंगे इस तरह से यह लिखी एक फंदा में बढ़ा चुकी हूँ अब यहां पर धागा ओरेंज को आगे लाएंगे और सब भी फंदों को बुनेंगे और लाश्ट का दो फंदा हम फिर से छोड़ेंगे इसी तरह से आपने पूरा डोर्मेट कम्प्रिट करना है यह तो चलिए मैं इसको इसी तरह से कम्प्रिट कर लेती हूँ और इसके बाद आपको फिर से दिखाऊंगी तो चलिए लाश्ट के हम दो फंदा फिर से छोड़ेंगे जिस तरह से सुरूबात किये हैं सैम उसी तरीके से इसको हम बना के कम्प्रिट करेंगे तो लास्ट का दो फंदा छोड़ देती हूं यहीं से अपना टन कर लेती हूं तो चलिए इसको बनाते हैं और इसके बाद आपको फिर से दिखाते हैं तो देखिए फ्रेंस मैंने फिर से अपना 18 फंदा छोड़ दिया है दो दो करके और यहाँ पर फिर से मैंने अपना 9 फंदा बढ़ा लिया है अब यह रेखिए फिर से मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पर यह रेखिए एक, दो, तीर, चार, पांच, छे, साथ, और यह रेखिए आठ, और यह नव और इस वाले फंदे को हम यह वाला फंदा जिस पर हम फंदा बढ़ाते भी जा रहे इसको हम सीधार बना लेंगे यह रेखिए और आगे के फंदे हम जो छोड़े हुए हैं सबी को हम बूल लेंगे इस तरह से यह रेखिए तो पूरा डोर्मेट यहाँ पर इसी तरह से कम्प्रेट करना है दो पतिया हम बना के कम्प्रेट कर चुके हैं पूरा हम इसी तरह से इसको बनाएंगे यह रेखिए हर बार हम एक पति बनाने के बाद हर बार अपना कलर चैंज कर लेंगे चाहे तो आप धागे को कट कर सकती है चाहे आप इसको जिस तरह से मैंने आपको बताया उसी तरह से आप बना सकती है यह देखिए तो यहां पर यह देखिए यह दो पत्ती हमारी बन चुकी है इसी तरह से मैं इसको बना लेती हूं पूरा और इसके बाद आपको फिर से दिखाती हूं तो चलिए मैं इसको पूरा कर लेती हूं